Bigg Boss sixteen का ग्रैंड फिनाले हो चुका है और शो को इस सीजन का विनर भी मिल चुका है, लेकिन यह भी सच है कि विनर के नाम के अनाउंसमेंट से दर्शक खुश नहीं है। उदारिया की तेजू यानी priyanka chahar choudhary ने जब बिग बॉस सोलह में एंट्री ली थी, उसी समय से उनका पूरे शो में दबदबा रहा था। वह खुलकर खेली, उनकी बेबाकी को खूब पसंद किया गया। लेकिन आज बिग बॉस सोलह के फिनाले में priyanka chahar choudhary तीसरे नंबर पर रही। ट्रॉफी एमसी स्टैन की झोली में गई। इसके बाद प्रियंका ने बहुत ही खूबसूरती के साथ जनता के इस फैसले को सिर आंखों पर लिया। उन्होंने अपनी हार स्वीकार की और वह बाहर आ गई। उन्होंने सलमान खान से मिलते ही कहा, मुझे जो इतना मिला है वही मेरे लिए बहुत है। सलमान खान भी उनके जज्बे के कायल हो गए और उन्होंने priyanka chahar choudhary की जमकर तारीफ भी की। प्रियंका खुद को एविक्ट होने के बावजूद भी स्ट्रॉन्ग साबित कर रही थी, लेकिन अंकित गुप्ता को अपनी दोस्त का हार पसंद नहीं आया और वह नेशनल टीवी पर ही फूट फूट कर रोने लगे। अंकित गुप्ता ने कहा, मैं प्रियंका को नंबर टू तो क्या शो जीतते हुए देख रहा था, वह पहली बार खुद के लिए कुछ कर रही थी। शो से बाहर आने के बाद प्रियंका ने इंटरव्यू के दौरान शो नहीं जीतने से अंकित गुप्ता के भावुक होने के बारे में भी अपनी भावनाओं को शेयर किया। प्रियंका ने कहा कि अंकित को मैं बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल समझती थी, लेकिन मुझे ना जीतते हुए देख अंकित ऐसे रोएगा मैंने सोचा भी नहीं था। लेकिन अब अंकित के लिए मेरी इज्जत और भी ज्यादा बढ़ गई है। हमारी दोस्ती बहुत मजबूत और अच्छी है और हम इसे खराब नहीं करना चाहते हैं। वेल दोस्तों, आप यूं अंकित गुप्ता को रोते हुए देख क्या कहना चाहेंगे, हमें कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसी ही जानकारियों के लिए हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए।